Good morning eighth class. बेटे, जैसे आपको पता है कि हमारा जो सेवनटीन चैप्टर है पैरेललोग्राम वो कंप्लीट हो गया है। आज मैं आपको उसकी रिवीजन करवा रही हूँ और आपने अच्छे से रिवीजन करनी है और कल it's means Friday को इसका टेस्ट होगा सेवनटीन चैप्टर का। देखिए, जैसे फर्स्ट सम है can a quadrilateral A B C D a parallelogram. आपको जो पैरेललोग्राम ये क्वाड्रिलेटरल दिया है ए बी सी डी, इससे पूछा है क्या ये एक पैरेललोग्राम बन सकता है। हमें कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन क्वेश्चन के बेस पे हमें येस नो में आंसर देना है। फर्स्ट क्वेश्चन है D plus B is equal to one eighty. देखिए डी और बी ये कौन से एंगल है? ऑपोजिट एंगल। आपने याद रखना है कि पैरेललोग्राम के अंदर ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। इक्वल मतलब जितनी बी की वैल्यू उतनी ही डी की वैल्यू। तो इनका प्लस हमें 180 दे रखा है, तो ये क्या है? नो, क्योंकि पैरेललोग्राम के ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं, उनका प्लस 180 नहीं होता। सेकंड क्वेश्चन है ए बी और डी सी एट है, ए बी और डी सी एट है, ये ऑपोजिट साइड इक्वल है, लेकिन ए डी और बी सी इक्वल नहीं है, ये फोर है, ये फोर पॉइंट फोर है, तो इन साइड्स पे भी हमारा पैरेललोग्राम नहीं बन सकता है, क्योंकि ये फोर है और ये फोर पॉइंट फोर है। तो इसका रीज़न भी क्या आ गया? नो, क्योंकि पैरेललोग्राम के अंदर ऑपोजिट साइज क्या होती हैं? इक्वल। नेक्स्ट है A is equal to seventy, C is equal to sixty five. ये सेवेंटी डिग्री है और ये सिक्सटी फाइव डिग्री है, तो ऑपोजिट एंगल है और ये इक्वल नहीं है। तो आप क्या करोगे? ये भी एक पैरेललोग्राम नहीं बन सकता क्योंकि इसके ऑपोजिट एंगल इक्वल नहीं है। इस तरीके से आप इन क्वेश्चंस के आंसर दोगे। सेकंड में है the measure of two adjacent angle of a parallelogram in the ratio three ratio two, find the measure of each of the angle of the parallelogram. तो ये पैरेललोग्राम हमने ड्रॉ कर लिया है और इसमें दो एडजेसेंट एंगल, एडजेसेंट क्या होते हैं? एक ही लाइन पर बने एंगल। ये थ्री और टू के रेशियो में है, तो three x and two x, तो three x and two x. और सम ऑफ एडजेसेंट एंगल कितना होता है? वन हंड्रेड एट्टी। तो इनको वन हंड्रेड एटी के इक्वल रख के हम एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। तो ए कितना आ गया? एक्स की वैल्यू आ गई थर्टी सिक्स, ए है three multiply x, three multiply thirty six one hundred eight, और बी है two x, two multiply thirty six seventy two. A और बी की वैल्यू आ गई हमारे पास, तो ए वन हंड्रेड एट है तो सी भी कितना होगा? वन हंड्रेड एट। क्यों? क्योंकि ऑपोजिट एंगल है और पैरेललोग्राम के ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। और इसी तरीके से बी कितना है? टू एक्स, यानी two multiply thirty six seventy two, तो ये सेवेंटी टू है तो डी बी कितना होगा? सेवेंटी टू। तो बेटे आपने ध्यान रखना है, तो ये दो बातें आपने याद रखनी है। एक तो पैरेललोग्राम के अंदर ऑपोजिट एंगल इक्वल होते हैं और इसके जो एडजेसेंट एंगल होते हैं एक ही लाइन पे बने ऐसे ए और बी, ए और डी, इनका प्लस हमेशा वन हंड्रेड एटी होता है। तो बेटे ऐसे ही आपका ये नेक्स्ट सम है थर्ड, इसमें आपको हर एंगल इक्वल दिया है, एक्स एक्स दिया है तो आप चारों को प्लस करो, थ्री सिक्सटी के इक्वल करो, क्योंकि जो क्वाड्रिलेटरल होता है, पैरेललोग्राम होता है, उसके चारों एंगल्स का प्लस थ्री हंड्रेड सिक्सटी होता है, तो आप एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो।
नेक्स्ट में देखिए, आपको एक पैरेललोग्राम दिया गया है, उसमें एक्स वाई जेड आपको फाइंड करना है। तो ये वाला सम देखिए सी, इसमें क्या है, आपको बाहर की तरफ एंगल दिया है जेड और आपको एक्स और वाई फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम 50 और एक्स इन दोनों को प्लस करेंगे, क्योंकि ये क्या है पैरेललोग्राम, और पैरेललोग्राम के एडजेसेंट एंगल का प्लस 180 होता है। प्रॉपर्टीज वही है, तो आपने अच्छे से सॉल्व करना है। तो एक्स की वैल्यू हम फाइंड आउट कर सकते हैं 130। अब क्या है, एक्स के इक्वल कौन सा है, वाई, क्योंकि ये कौन से एंगल है, ऑपोजिट एंगल, ऑपोजिट इक्वल होते हैं, तो वाई भी कितना आ गया 130, ये हो गया। अब देखिए ये और ये क्या है, पैरेलल लाइंस है, और इनको ये तीसरी लाइन इंटरसेक्ट कर रही है। ए बी और सी डी क्या है, पैरेलल है, और जो बी सी साइड है इनको आपस में काट रही है। तो इसके ऊपर जो ऑपोजिट डायरेक्शन के अंदर एंगल बनते हैं वाई और जेड, ये भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। क्यों? क्योंकि ये कौन से एंगल होते हैं, अल्टरनेट एंगल। वाई और जेड इक्वल है तो ये कौन से एंगल है, अल्टरनेट एंगल। तो इस तरीके से हमारी जेड की वैल्यू भी आ गई 130। तो बेटे ऐसे ही आपने इस एक्सरसाइज के सारे सम अच्छे से कंप्लीट करने हैं। कल को फ्राइडे को इस चैप्टर का टेस्ट है। जो भी सम मैंने आपको वीडियो के अंदर करवाए हैं, आपने सिर्फ उन्हीं की ही रिवीजन करनी है। Thank you बेटा।